तो बच्चे, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे header file के बारे में। तो header file आपको पता ही है, मैंने आपको समझाया हुआ है किस तरह से लिखा जाता है header file. Hash include, इसके अंदर आपकी header file आती है। यहाँ पे मैं लिख दूँ आईओ स्ट्रीम डॉट एच। तो ये हमारी क्या header file है। Header file इनको क्यों कहते हैं बच्चे? देखो, क्योंकि इसको header file इसलिए बोला जाता है क्योंकि प्रोग्राम के सबसे स्टार्ट में होती है, सबसे स्टार्ट में ये लिखी जाती है। हमने देखा होगा एक इंसान है, सबसे ऊपर से क्या होता है, हेड होता है, उसको हेड बोलते हैं। तो इसी तरह प्रोग्राम के जो स्टार्ट में जो आपके फाइल होती है उसको हम header file बोलते हैं। Header file को लाइब्रेरी फंक्शन भी बोला जाता है, है ना। लाइब्रेरी फंक्शन इसलिए बोला जाता है कि जब आप एक लाइब्रेरी में एंटर करेंगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे अलग अलग बुक्स की अलग अलग एक बॉक्स होगा, ये एक अलमारी होगी जहाँ पर अपनी सब्जेक्ट या क्लास का एक नाम होगा, टैग होगा, उसके अंदर से आप अपनी मनपसंद बुक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। सेम यही header file के अंदर होता है बच्चे। जब आप header file अपने प्रोग्राम में यूज़ कर रहे होते हैं तो आपको पता है कि कौन सी header file आपके कौन से फंक्शन को इंक्लूड की हुई है ना, कौन से फंक्शन कौन से header file में डिक्लेयर कर रखे हैं, उसी के अकॉर्डिंग ये आपकी header file work करती है। Header file में अगर हम देखें सबसे पहले हमारा क्या है, ये इंक्लूड है। देखो header file भी बच्चे हम अगर प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, कुछ header फाइलें आपको याद करनी होंगी कि कौन सी कौन से फंक्शन कौन सी header file में इंक्लूड किए हुए हैं। तो ये चीज़ें जब आप प्रोग्रामिंग करेंगे तो आपको धीरे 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 याद भी हो जाएगी, कोई इतनी बड़ी वो नहीं है। कुछ फंक्शन हमारे ये हमारी देखो ये इतनी जो है ना ये हमारी header file है और ये डॉट एच होता है, ये इसका एक्सटेंशन होता है। जितनी भी हमारी आ, आ, इसको हम बोल सकते हैं कि जितनी भी हमारी वैल्यूज़ होती है, तो ये जो है जो डॉट एच एक्सटेंशन है ये क्या करता है, ये जो डेफिनेशंस होती है हमारे फंक्शंस की उसको स्टोर करता है ना डॉट एच में, जो इसका एक्सटेंशन है। तो अगर इसको बोला जाए सी लैंग्वेज में या सी प्लस प्लस में एक header file एक फ़ाइल होती है जिसका जो डॉट एक्सटेंशन होता है ना, ये फंक्शन डिक्लेरेशन के और मैक्रो डेफिनेशन को स्टोर अपने अंदर किए रहता है, जो हमारा डॉट एच है। अगर दूसरे शब्दों में कहें तो header file एक फ़ाइल होती है जो पहले से डिफाइन किए हुए स्टैंडर्ड लाइब्रेरी फंक्शंस के को कंटेन करती है ना। जो हमारा जो header file है ना, ये हमारी एक तरीके की फ़ाइल होती है जिसके अंदर हमारे जो फंक्शंस होते हैं वो पहले से ही डिक्लेयर या डिफाइन किए होते हैं और उसी के अकॉर्डिंग हमें अपने प्रोग्राम में क्या होता है कि इनका यूज़ करना होता है। हमें पहले पता होना चाहिए कि हम अपने प्रोग्राम में कौन से फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, उसी के बेसिस पे हमें header file को यूज़ करना है।
जितनी भी header file आप लोग यूज़ करेंगे, जितनी भी आप header file use करेंगे उसको आप डॉट एच, उसका ही एक्सटेंशन क्या होगा, उसका डॉट एच एक्सटेंशन होगा। ये जो हमारा हैश इंक्लूड है, ये header files को प्रोग्राम में इंक्लूड करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, हैश इंक्लूड है ना। ये जो आपका इतना हिस्सा जो है, ये जो इतना पार्ट है, इसका यूज़ करते हैं प्रोग्राम में उस header file को इंक्लूड कराने के लिए, ताकि वो जो header file है उसमें जो हमारे फंक्शन है वो header file के माध्यम से इसमें इंक्लूड हो जाए हमारे प्रोग्राम में, ताकि वो उसको ईजिली जब हम प्रोग्रामिंग करें तो वो, वो जो हमारा जो प्रोग्राम है उसको वो रीड कर सके। Header file बच्चे आपके दो प्रकार की होती है। एक तो प्रोग्राम खुद भी अपने लिख सकता है, एक तो प्रोग्रामर खुद लिख सकता है, और दूसरी फाइल जो कंपाइलर के साथ ऑटोमेटिकली आती है ना। दो प्रकार के फाइल वो कर सकते हैं, जैसे हम बोल सकते हैं function definition, data type definition, ये हम आगे पढ़ेंगे। इसके अलावा हम जो अपनी प्रोग्रामिंग करेंगे, है ना, जैसे अगर हम, अगर हम बात करें सी की और सी प्लस प्लस, दोनों की ही हम बात कर लेते हैं। जब हम सी में प्रोग्रामिंग करते हैं, सी लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करते हैं, तो मोस्टली हम यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में प्रिंट एफ, स्मॉल एफ बनाना है। जितनी प्रोग्रामिंग होगी आपके स्मॉल एफ में होगी, ये आपको याद रखना है, print F and scan F, sorry, ठीक है, ये हो गया आपका स्कैन एफ। यानी कि सी, सी लैंग्वेज में जब हम प्रोग्रामिंग करेंगे तो हम इनपुट और आउटपुट के लिए यानी प्रिंट कराने के लिए हमें कौन से फंक्शन यूज़ करने पड़ेंगे, प्रिंट एफ और स्कैन एफ, ठीक है। अगर इन्हें पूरी तरह से लिखा जाए तो ऐसे लिखे जाते हैं ये, ठीक है। ये हो गया हमारा दो फंक्शन। इसके लिए जो हमें header file include करानी होगी वो होगी हमारी S T D I O dot H, ठीक है। ये हमारे एंगल ब्रैकेट है, एंगल ब्रैकेट के अंदर ही इसको लिखा जाता है header file को। तो ये इसका फुल फॉर्म होती है स्टैंडर्ड इनपुट एंड आउटपुट, ठीक है, header file. अगर हम बात कर रहे हैं ट्रिपल सी की यानी कि सी प्लस प्लस की, तो जब हम इसमें फंक्शन जो हम इसमें यूज़ करेंगे वो करेंगे हम C out and C in. Input और आउटपुट के लिए जहाँ पर हम सी में प्रिंट एफ और स्कैन एफ का यूज़ कर रहे हैं, सेम उसी की जगह पर हमें कौन सा यूज़ करेंगे, C out and C in की। जब हम इसके इनको यूज़ अपने प्रोग्राम में हम इनका यूज़ करेंगे तो उसी की header file, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि जो हम फंक्शन, दो फंक्शन हम यूज़ कर रहे हैं ये कौन सी header file में डिक्लेयर है। तो ये जो बच्चे डिक्लेयर होते हैं ना, ये, ये होते हैं आपके आईओ स्ट्रीम में। यही लिख देती हूँ अगर दिखाई दे रहा है, आईओ स्ट्रीम डॉट एच। तो बच्चे ये हमें पता होना चाहिए कि हम अपने प्रोग्राम में कौन सा फंक्शन यूज़ करेंगे और वो फंक्शन कौन सी header file में डिक्लेयर किया हुआ है, वही फंक्शन header file आप डिक्लेयर करोगे। अब सपोज करो आपने header file use कर दी यहाँ पे प्रोग्राम में आपने इंक्लूड करा दी ऊपर ही डॉट एच, ठीक है, यहाँ पे आपने इंक्लूड करा दी फाइल डॉट एच, Hash include studio dot H लेकिन आप आप प्रोग्रामिंग किससे कर रहे हो? आप प्रोग्रामिंग कर रहे हैं सी आउट से और सी इन से। तो ये क्या होगा? ये एरर हो जाएगा क्योंकि जो फ़ंक्शन आप यूज़ कर रहे हो उसको प्रोग्राम रीड ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो फ़ंक्शन आपके, अगर आपको सी आउट और सी इन करना है तो ये जो दोनों फ़ंक्शन होते हैं ना सी आउट सी इन ये आप याद रखेंगे, ये आपके जो डिक्लेयर होते हैं, ये होते हैं आपके आई स्ट्रीम के अंदर। और जो हम अगर प्रिंट एफ़ और स्कैन एफ़ का यूज़ कर रहे हैं तो ये आपके इंक्लूड होते हैं आपके स्टूडियो के अंदर। I stream input and output stream. कभी कभी ये प्रश्न अति लोगों में पूछ लिए जाते हैं कि प्रिंट एफ़ और स्कैन एफ़ को कौन सी header file में इंक्लूड डिक्लेयर किया गया है। छोटी छोटी सी बातें तो वाइवा के दौरान भी सब चीज़ें पूछ ली जाती है तो आप लोगों को छोटे छोटे से ये चीज़ें याद रखनी चाहिए कि जब हम header file को हम अगर हमें सी आउट और सी इन का यूज़ करना है तो हमें header file कौन सी इंक्लूड करानी है? आईओ स्ट्रीम। अगर प्रोग्राम में हमें प्रिंट एफ़ और स्कैन एफ़ का यूज़ करना है तो हम कौन सी header file कराएँगे? स्टूडियो। इसके अलावा अगर हम अपने प्रोग्राम में क्लियर स्क्रीन या गेट सी एच का यूज़ कर रहे हैं ना तो ये अलग अलग बहुत सारी header file है आपकी string dot H math dot H conio dot H बहुत सारी फ़ाइल हैं। तो उसी के बेसिस पे हमें अपनी header file हमें पर ये इंपॉर्टेंट ये है कि हमें पता होना चाहिए हमें कौन सा फ़ंक्शन यूज़ करना है। जैसे आप लोग जब प्रोग्रामिंग करते हैं header file यूज़ करते हैं, उसके बाद में वेरिएबल क्योंकि आपको पता होता है आपको कौन सा वेरिएबल लेना है तो सेम ये भी एक प्रोग्रामिंग का प्रोसेस है और मेन प्रोसेस है कि आपको header file सबसे पहले इंक्लूड करानी है। अब सपोज़ करो हम अपने प्रोग्राम में क्लियर स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, या गेट सी एच यूज़ कर रहे हैं, तो इसके लिए हम कौन सा यूज़ करेंगे header file, वो हो जाएगी हमारी कोनियो डॉट एच, यानी कि कंसोल इनपुट एंड आउटपुट, ठीक है। तो अगर हम प्रोग्रामिंग में अपने ये फ़ंक्शन यूज़ कर रहे हैं तो हमें इसके लिए अपनी header file include करानी होगी सबसे ऊपर कौन सी, कोनियो डॉट एच। तो बच्चे ये header file है, इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे, अच्छे से समझ लेंगे, इंपॉर्टेंट है और आपके प्रोग्राम का हेड है, ठीक है। आप अगर header file include नहीं कराएंगे तो आपका प्रोग्राम ही नहीं बनेगा। तो सबसे पहला आपका ये फ़ंक्शन है, सबसे पहला आपके प्रोग्राम का पार्ट होता है जब आप अपनी header file को इंक्लूड कराते हैं, है ना। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे, आपको पता होना चाहिए कौन सा फ़ंक्शन आप यूज़ कर रहे हो और फ़ंक्शन कौन सी header file में डिक्लेयर किया गया है और उसको आपको इंक्लूड कराना है, ठीक है बच्चे।